दोस्तों, स्वागत है आप सबका LK all in one channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने जा रही हूँ त्रिफला नाम के एक अमृत की। कैसे इसको हम घर पर बना सकते हैं। त्रिफला जो है दोस्तों बाज़ार में भी उपलब्ध होता है, इसके जो गोलियाँ हैं वो भी मिल जाती हैं बाज़ार से, इसका चूरन भी है जो बाज़ार से मिल जाता है। लेकिन आज मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि किन तीन चीज़ों से त्रिफला का मतलब है कि तीन फलों, कौन से वो तीन फल हैं जिन्हें हमने मिलाकर त्रिफला का चूरन जो है वो घर पर बना लेना है। क्योंकि जो बाज़ार से हम चूरन लाते हैं दोस्तों, आप सब जानते हैं उसमें कुछ ना कुछ ऐसी मिलावट कर दी जाती है कि उसका पूरा हमें बेनिफिट जो है वो नहीं मिल पाता है। तो अगर आप इसका त्रिफला का पूरा, आप अगर चाहते हैं कि इसका आपको इसकी पूरी की पूरी जो है बेनिफिट्स इसके मिले, तो आपने बनाना है त्रिफला चूर्ण घर पर। और मैं आपको बताऊंगी कौन सी तीन चीज़ें जो हैं आपको चाहिए। दोस्तों, मेरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए अगर आप जानना चाहते हैं कैसे हमने इसे घर पर बनाना है और क्या इसकी विशेषताएं हैं। दोस्तों, इसे बनाने के लिए हमें चाहिए हरड़, बहेड़ा और आंवला। जब हम इन तीनों को अच्छे से मिला लेते हैं दोस्तों, तो हमारे पास चूरन बन जाता है त्रिफला का। और ये जो त्रिफला का चूरन है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारे लिए, हमारे डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स को ये दूर कर देता है, पाचन क्रिया को बहुत बेहतर बनाता है। यही नहीं दोस्तों, ये एक डिटॉक्सीफायर की तरह काम करता है, हमारे शरीर से जितने भी जहरीले पदार्थ हैं उनको ये बाहर निकाल देता है, हमारी आंखों की रोशनी को बेहतर करता है, हमारी ब्लड सर्कुलेशन के लिए बहुत अच्छा है, शरीर शरीर की जो रोगों से लड़ने की शक्ति है जिसे हम इम्यूनिटी कहते हैं उसको ये बहुत बेहतर कर देता है। यही नहीं दोस्तों, अगर आप त्रिफला चूर्ण का सेवन कर रहे हैं, आपकी जो चर्बी है, एक्सेस फैट जो होता है वो कम होना शुरू हो जाता है, आपका वज़न कम होना शुरू हो जाता है। अगर आपके जॉइंट्स में पेन है, बोन्स में पेन है, तो उसके लिए भी बहुत ये अच्छा है। यही नहीं दोस्तों, ये ब्लड प्रेशर वाले मरीज़ों के लिए भी बहुत अच्छा है। बहुत ज़्यादा इसकी विशेषताएं हैं और बहुत ही ये, अगर आप इसका सेवन करते हैं, ये कैंसर तक की बीमारी जो है उसको ये ठीक कर देता है। और ये माना गया है कि जो लोग त्रिफला का सेवन करते हैं उन्हें पेट का कैंसर जो है वो नहीं होता है। ये डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छा है दोस्तों। यही नहीं, अगर आप इसका सेवन करते हैं तो जो हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं उसको भी ये बेहतर करता है। अब दोस्तों, आपने इसको बनाना कैसे है? आपने हरड़ लेनी है एक, बहेड़ा दो, आंवला चार। अब ये जो एक, दो और चार है दोस्तों, ये अनुपात है। अगर आपने 100 ग्राम हरड़ ली है तो आपने 200 ग्राम बहेड़ा लेना है, 400 ग्राम आंवला लेना है। दोस्तों, ये बहुत ही जो है, ये मैंने आपको मात्रा बताई है, जो मैंने आपको ये अनुपात बताया है। अगर बाज़ार में से आप, आप लेते हैं ये, तो उसमें जो अनुपात है वो एक अनुपात एक अनुपात एक होता है। क्योंकि जब आपने त्रिफला का सेवन एज अ मेडिसिन करना है, दवाई के रूप में आपने उसको लेना है, तो उसकी मात्रा एक अनुपात एक अनुपात एक होती है। पर अगर आपने इसको घर पर ही यूज़ करना है अगर आपने आपने इसको घर पर यूज़ करना है तो आप इसको एक, दो, चार के अनुपात में, ये जो अनुपात है एक अनुपात दो अनुपात चार का, ये आचार्य शारंगधर जो हैं उन्होंने बताया है। घर पर आप इस्तेमाल करने के लिए इसका अनुपात एक, दो, चार ही लेंगे। अब आपने बनाना कैसे है दोस्तों, इसको आपने ये ले लेने हैं सुखा के, इसके बीज जो हैं वो आपने निकाल देने हैं, अच्छे से इन तीनों को मिक्स कर लेना है। आपने इसको जब पीस के अच्छे से मिक्स कर लेना है तो आपने किसी कपड़े से इसको छान लेना है और आपका जो त्रिफला का चूरन है वो तैयार हो गया है। दोस्तों त्रिफला का सेवन जो है वो आपने पाँच से दस ग्राम के बीच में ही करना है। अगर आप दो समय ले रहे हैं तो पाँच ग्राम सुबह, पाँच ग्राम आप शाम को ले सकते हैं, लेकिन दस ग्राम से ज़्यादा जो है आप इसका सेवन मत कीजिए। अगर आप इसको सुबह लेते हैं दोस्तों, ये बात शायद आपको नहीं पता होगी कि इसके फ़ायदे क्या हैं। अगर आप इसको सुबह लेते हैं तो ये आपके लिए एक न्यूट्रिशियस न्यूट्रिशन की तरह जो है वो काम करता है। पर यही त्रिफला का सेवन अगर आप रात को करते हैं तो ये रेचक की तरह काम करता है, एक लैक्सेटिव की तरह काम करता है। आपको कब्ज़ की समस्या अगर है तो वो आपकी दूर हो जाएगी अगर आप त्रिफला का सेवन रात को करते हैं। सुबह अगर आप इसका करते हैं तो ये आपको पोषक देता है, पोषण की तरह जो है वो पोषण मिलेगा आपको पूरा अगर आप इसका सेवन सुबह करते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो जो है वो बहुत पसंद आया होगा। एक बात और दोस्तों, जब आपने इसका सेवन करना है बेहतर यही होगा कि आप अपने चिकित्सक से एक बार परामर्श कर लें और आपने 10 हफ्ते इसका सेवन करना है, उसके बाद आप दो हफ्ते का जो है वो गैप डाल सकते हैं, क्योंकि इससे आपके जो आंतड़ियाँ हैं उनको ये इसकी आदत नहीं पड़ेगी। मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। प्लीज़ आप इसे लाइक करना, शेयर करना मत भूलिए। जी हाँ दोस्तों, प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ दोस्तों, L K all in one channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छी और बेहतर जानकारी के लिए देखते रहिए L K all in one channel. स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thank you दोस्तों।